आज हम बनाने वाले हैं होटल जैसा dal Tadka अपने घर पर। हाँ जी, dal Tadka, बहुत ही Tasty Dal Tadka आज हम अपने घर पर बनाकर बताएंगे। थोड़ी सी हमने इसके ऊपर हरी पत्ती डाल दी है। तो देखो, देखने में हमारी दाल जो कितनी अच्छी एकदम बिल्कुल खड़ी खड़ी दिख रही है। जैसी होटल में दाल मिलती है उसी तरीके से आज हमने अपने घर पर dal Tadka बना करके तैयार किया है। यकीन मानिए दोस्तों, आप एक बार अपने घर पर इस तरीके से dal Tadka बना लेंगे तो कभी भी बाहर की दाल को नहीं खाएंगे। तो देरी किस बात की, चलिए हम, हम बनाना बताते हैं। देखो, हमने एक कटोरी भर के तुअर दाल ले ली है। इसे अरहर की दाल भी बोलते हैं। जितनी क्वांटिटी में आप इस दाल को बनाना चाहते हैं उतनी ही आप दाल ले लें। हमारे पास यह छिलके वाली दाल है। यदि बिना छिलके वाली दाल हो तो आप बिना छिलके वाली दाल भी ले सकते हैं। और उसी कटोरी से हमने आधी कटोरी मूंग की दाल ले ली है। मूंग की दाल से इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आ जाता है। होटल वाले इसी तरीके से dal Tadka बना करके तैयार करते हैं। और हम दो तीन बार साफ पानी से इसको धो लेंगे। इसमें जो डस्ट डस्ट होगी वो सारी डस्ट अच्छे से निकल जाएगी और जो हमारी दाल है अच्छे से धुल करके तैयार हो जाएगी। इस तरीके से हम तीन चार बार साफ पानी से धो लेंगे। जब हम दाल को अच्छे से धो लेंगे तो दस पंद्रह मिनट के लिए दाल को हम इसी तरीके से भिगो करके रख देंगे, जिससे जो हमारी दाल है जल्दी से पक करके तैयार हो जाएगी। देखो, हमारी दाल अच्छे से फूल चुकी है। दस पंद्रह मिनट में ही दाल फूल करके अच्छे से तैयार हो जाती है। इसका जो एक्स्ट्रा पानी है हम एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और दाल को हम कुकर में डाल देंगे। और इसमें हम थोड़े से तेज़पत्ता डाल देंगे और हम एक हरी इलायची डाल देंगे और तीन चार हम इसमें लौंग डाल देंगे। जब आप इस तरीके से थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे तो आपकी जो दाल है बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। और उसी कटोरी से हमने दो तीन कटोरी इसमें पानी डाल दिया है। दाल आप अपनी पतली या गाढ़ी अपने इच्छा अनुसार कर सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे और हमें इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे। देखो, हमने दो चम्मच भर के इसमें देसी घी डाल देंगे और थोड़ा सा घी हम इस तरीके से ढक्कन में लगा देंगे, जिससे जो हमारी कुकर में अच्छे से सीटी बने और जो इसका पानी है पानी बिल्कुल भी बाहर ना निकले। और हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। यदि आप इसमें थोड़ी सी टमाटर और हरी मिर्च को डालना चाहते हो तो उनको भी डाल सकते हैं। अब हम इसके ढक्कन लगा करके गैस पर चढ़ा देंगे।
एक या दो सीटी आने तक हम दाल को पका लेंगे। एक या दो सीटी में ही दाल अच्छे से पक करके तैयार हो जाती है। हमें इसको बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है। देखो हमारी जो दाल है अच्छे से पक चुकी है। गैस पर हमने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। हम यहाँ पर सरसों के ऑयल में बना रहे हैं। यदि आप घी में बनाना चाहते तो घी में भी बना सकते हैं। इसमें हमने एक चम्मच भर के जीरा डाल दिया है और थोड़ी सी हमने हींग डाल दी है और आठ दस हमने लहसुन की कलियाँ और दो मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। दोस्तों, हम आपको एक बार याद दिला दें, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक like ज़रूर कर दें और प्याज को हम सुनहरा होने तक भून लेंगे। और दाल की हमारी सीटी भी निकल चुकी है। देखो ये हमारी कितनी अच्छी खड़ी खड़ी दाल बन करके तैयार हुई है। ऐसा नहीं लग रहा है कि इसका पानी अलग है और दाल अलग है और अच्छे से पक भी चुकी है। और जो हमारी प्याज है, प्याज भी अच्छे से भून करके तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। तीखापन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और दो हमने टमाटर लिए है, टमाटर को भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे और टमाटर को गलने तक हम अच्छे से पका लेंगे। और हम इसमें थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, जिससे हमारी दाल में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। इनको हम अच्छे से लगातार चलाते हुए पका लेंगे। यदि आप इसमें कुछ सूखे मसाले डालना चाहते हैं तो सूखे मसाले पिसे हुए आप डाल सकते हैं, यानी कि धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। और जो हमने दाल बना करके रखी थी, दाल को हम इसमें डाल देंगे। यदि आपकी दाल गाढ़ी लग रही हो तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालें। ठंडा पानी आपको इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। यदि आप ठंडा पानी डालेंगे तो दाल का टेस्ट बिगड़ जाएगा। आप थोड़ा सा गर्म पानी अपनी इच्छा के अनुसार दाल को पतला या गाढ़ा कर सकते हैं। देखो ये हमारी कितनी अच्छी दाल पक करके तैयार हो चुकी है। जब आप एक तर, एक बार इस तरीके से बना लेंगे तो कभी भी आप बाहर जाके दाल को नहीं खाएँगे। अब हम इसमें एक तड़का लगाएँगे। जब आप तड़का लगाएँगे तो जो आपकी दाल है, दाल में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसमें हम दो तीन चम्मच देसी घी डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें सरसों ऑयल डाल देंगे। यदि आप इसमें घी अकेला डालेंगे तो घी बहुत ही जल्दी उड़ जाता है जब आप इसको गर्म करेंगे तो। इसलिए जब आप इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे तो जो आपका घी है बहुत ही अच्छा बना रहेगा और बिल्कुल भी नहीं उड़ेगा। देखो जो हमारा घी और ऑयल है अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें जीरा डालें। जीरे में दाल का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। जब हमारा जीरा अच्छे से चटक जाएगा तो इसमें हमने पाँच छः लहसुन की कलियाँ ली थी, उसको हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। यदि आप अदरक को डालना चाहते हैं तो छोटे छोटे टुकड़ों में अदरक को कट करके इसमें डाल दें और थोड़ी सी हम इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दें, जिससे हमारी दाल में और अच्छा इसका टेस्ट आ जाए और कलर भी अच्छा आ जाए। देखो सारी चीज़ें हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब हम अच्छे से दाल में तड़का लगाएंगे। देखो ये हमारा अच्छे से तड़का लग करके तैयार हो चुका है। कितने अच्छे से हमारी दाल में कलर भी आ चुका है और खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। देखो हमारा dal Tadka बन करके तैयार हो चुका है। जब आप इसे रोटी और चावल के साथ खाएंगे तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप अपने घर पर एक बार बना लेंगे तो कभी भी आप अपने बाहर से dal Tadka को कभी नहीं खाएंगे, आप अपने घर पर ही बना करके तैयार करेंगे। देखो ये हमारी कितनी अच्छी दाल पक करके तैयार हो चुकी है। हमने बाहर से कोई चीज़ नहीं ली है, जितने हमारे किचन में मसाले थे उतने ही मसाले में हमने dal Tadka बना करके तैयार कर लिया है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही खुशबूदार आज की हमारा dal Tadka बन करके तैयार हो चुका है। और वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।